તો નાફેડની ચૂંટણી પહેલા ભાજપ માટે રાહત, મોહન કુંડારિયા ડાયરેક્ટર પદે બિનહરીફ ચૂંટાયા અને ચાર દાવેદારો ફોર્મ પરત ખેંચશે. એકવીસ મેના રોજ યોજાવાની છે ચૂંટણી. મોહન કુંડારિયા ડાયરેક્ટર પદે બિનહરીફ જાહેર થયા છે, કારણ કે એકવીસ તારીખે ભલે ચૂંટણી હોય પરંતુ ચાર જે દાવેદારો છે તેઓ નાફેડની ઓફિસ ખાતે ફોર્મ જે છે તે પરત ખેંચવા માટે પહોંચ્યા છે. આ દ્રશ્યો આપ જોઈ રહ્યા છો, એક્સક્લુઝિવ આ દ્રશ્યો છે, જ્યારે ચારે ચાર દાવેદારો એક જ કારમાં બેસીને જઈ રહ્યા હતા ત્યારે અમારા સંવાદદાતા અજય યાદવે તેમની સાથે વાતચીત કરવાનો પણ પ્રયાસ કર્યો હતો અને તેમાં ઘણું બધું ટાળ્યું અને ત્યારબાદ તેમણે કહ્યું હતું કે જી અમે જઈ રહ્યા છીએ. અને પૂછવામાં આવ્યું કે તમે આવું શા માટે નિર્ણય કર્યો છે, કારણ કે જો ચૂંટણીની રેસમાં આવવું જ ન હતું તો પછી આખરે નામાંકન ભર્યું જ કેમ? તો પછી તેમણે કહ્યું કે આ સહકારી સંસ્થા છે, તમામના સહકારથી ચાલે છે અને હવે અમારે નામાંકન પરત ખેંચવું છે. ત્રણ વાગ્યા સુધીનો સમય હતો, આખરે નામાંકન પરત ખેંચી લેવામાં આવ્યું છે અને હવે મોહન કુંડારિયા કે જે રાજકોટના વર્તમાન સાંસદ છે તેઓ નાફેડના ડિરેક્ટર પદે બિનહરીફ થઈ ચૂક્યા છે. પાંચ કુલ દાવેદાર હતા અને આ પાંચમાંથી જે ચાર દાવેદારો છે પાંચમાંથી કોઈને પાર્ટીએ મેન્ડેટ નહોતું આપ્યું, પરંતુ હવે આ ચાર દાવેદારો નામાંકન પરત ખેંચવા પહોંચ્યા. अजय, जिस प्रकार से पहले वो टाल रहे थे, जब आपने बार बार पूछा कि क्या आप नामांकन वापस लेने जा रहे हैं, लेकिन आखिर में उन्होंने जवाब दिया था कि जी हाँ जा रहे हैं, और अभी दृश्य में भी दिख रहा है अभी मोहन कुंडारिया ही रहेंगे डायरेक्टर नाफेड के।
देखिए, इसकी पूरी संभावना है, क्योंकि जब इन लोगों से मैं पूछ रहा था कि क्या अपना नॉमिनेशन आप लोग वापस लेने जा रहे हैं, तो उसमें सिर्फ एक मगन भाई हैं जो कि शायद उनका नाम टाइटल बड़ानिया है, उन्होंने स्वीकार किया था कि हाँ अपना नॉमिनेशन वापस लेने के लिए जा रहे हैं, लेकिन लेकिन बाकी जो कैंडिडेट थे उनकी तरफ से स्वीकार नहीं किया गया था। लेकिन पहले मैं चार कह रहा था, लेकिन अभी संख्या कुछ मुझे ज़्यादा दिखाई दे रही है, तो माना ही जा रहा है कि शायद चार पांच लोगों ने नहीं बल्कि और भी ज़्यादा लोगों ने अपना नॉमिनेशन दाखिल किया है और अभी वो लोग अपना नॉमिनेशन जो पेपर है वापस देने के लिए यहाँ पर जिलाधिकारी कार्यालय यानी मजिस्ट्रेट के सामने आए हुए हैं। तो माना जा रहा है कि पाँच से दस मिनट की ये प्रक्रिया होगी जो पूरी हो जाएगी। लेकिन इसमें कुछ दावेदार ऐसे हैं जो अपना नामांकन वापस ले रहे हैं, उनका कहना है कि मोहन भाई कुंडारिया को वो अपना समर्थन देंगे। तो इससे एक साफ संभावना जताई जा रही है कि मोहन भाई कुंडारिया हो सकता है कि गुजरात बेल्ट से अकेले डायरेक्टर बने और हो ये भी हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मोहन भाई कुंडारिया ही आधिकारिक कैंडिडेट माने जाएं या उनकी तरफ घोषित किया जाए। लेकिन जब मैं मैंने इस बाबत मोहन भाई कुंडारिया से पूछा था क्या आप आधिकारिक कैंडिडेट बनाए गए हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, तो उन्होंने बोला कि आधे घंटे का इंतजार कीजिए, उसके बाद सारा मामला क्लियर हो जाएगा। तो शायद आधे घंटे का इंतजार का मतलब यही है कि जितने भी जो दावेदार थे या कह सकते थे प्रत्याशी हैं, वो करीब करीब माना जा रहा है कि सभी लोग अपना नामांकन वापस करने के लिए यहाँ पे आए हैं और ज्यादा संभावना इस बात की जताई जा रही है कि हो सकता है मोहन भाई कुंडारिया जो हैं निर्विरोध चुने जाएं।
जी
जी।
बिल्कुल, धन्यवाद तमाम जानकारियों के लिए।